दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आपका Earn With Rk में स्वागत है। दोस्तों जैसा कि एक खुशखबरी मैं आपको दे दूं, हमारा यूट्यूब चैनल जो है वो वापस आ गया है और उससे रिलेटेड जो लिंक थी हमारी जीमेल की, जो मेल थी, मेल आईडी थी, वो भी हैक हो गई थी, वो भी हमारी वापस आ गई है। तो आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने, हमारी फैमिली ने, जिन जिन्होंने हमें हेल्प किया, हमारा जो ट्विटर हैंडल था उसको रिट्वीट किया और बहुत सारे मैसेज किए यूट्यूब के लिए। और दूसरा, मैं आपको अपनी फैमिली के कुछ यूट्यूबर्स जो हैं, हमारे दोस्त हैं, उन्होंने भी बहुत हेल्प की और उन्होंने भी बहुत रिट्वीट किया यूट्यूब के लिए और जीमेल के लिए, जिससे हमारा चैनल जो है वो वापस आ गया। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगा, तीन चार दिन का टाइम लगा, लेकिन एज it is जो है चैनल हमारा वापस आ गया और हम इस लायक हो गए कि आपके सामने मुखातिब हो चुके हैं और हम आपको अपडेट जो है वो दे सकें। तो दोस्तों आज हम इस चीज़ के लिए खुश हैं, बहुत खुश हैं, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि हम जैसे लोगों का जो टेक्निकल बहुत स्ट्रांग है, अगर यूट्यूब चैनल और ईमेल आईडी हैक हो सकती है तो आप लोग सावधान हो जाएं, क्योंकि आप लोगों के साथ भी ऐसा कभी भी हो सकता है। जबकि हमने टू एफ ए भी यूज़ कर रखा था, किसी भी लिंक पर हमने कोई भी क्लिक नहीं किया, कभी हम किसी तरीके की कोई चीज़ नहीं करते हैं और हम ऑलरेडी हम आप लोगों को, अपने सब्सक्राइबर को, अपनी फैमिली को बताते रहते हैं कि आप अपना जो अकाउंट है उसको हैक होने से बचाइए। तो इसी परिस्थिति में अगर हमारा जो है हैक हो सकता है और हमारा सिस्टम कंप्रोमाइज़ हो सकता है, तो आप लोगों के साथ ऐसा हो सकता है। इसके लिए बहुत ही सावधानी रखने की ज़रूरत है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि अगर आप crypto करेंसी को सेफ रखना चाहते हैं, सिक्योर रखना चाहते हैं, तो आप हार्डवेयर हार्डवेयर वॉलेट को यूज़ कीजिएगा। हार्डवेयर वॉलेट में उस करेंसी को रखिएगा जो ट्रेड नहीं कर रहे हैं और आपको लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करना है, वो सबसे ज़्यादा सिक्योर है। दूसरा, अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो आप उतना ही अमाउंट जो है वो बाइनेंस पर, वज़ीरएक्स पर और ज़ेबपे पर, जो भी आप एक्सचेंज यूज़ कर रहे हैं उस पर रख सकते हैं। दूसरा, मैं कहूँगा कि आप उस सिस्टम को यूज कीजिएगा, चाहे आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं, चाहे आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं, उसको बिल्कुल अलग रखिए, उसमें और किसी तरीके की कोई भी क्रियाकलाप जो है वो मत कीजिएगा, किसी भी लिंक पर आप मत जाइएगा, इवन आप उसको कहीं और जगह यूज मत कीजिए, केवल crypto करेंसी के अकाउंट को खोलने के लिए यूज कीजिए, जिससे वो आपका सेफ बचा रहे। तो दोस्तों कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें अभी तक समझ में नहीं आई कि हमारा जो है कंप्यूटर किस तरीके से जो है कंप्रोमाइज़ हुआ और किस तरीके से हैकर ने हमें जो है वो हैक किया। ये अभी भी हम लोग शोध में लगे हुए हैं और देख रहे हैं कि किस तरीके से हमारा ये जो सारी चीज़ें जो हुई वो गड़बड़ हो गई। हमने अब आपको बताऊं कि हमने जब रिकवर हो गया है तो हमने अपनी हार्ड डिस्क भी चेंज कर दी है, अपने सिस्टम भी चेंज कर दिया, बहुत सारी चीज़ें चेंज की हैं। और मैं बताऊं कि फॉर्चुनेटली हमारी कोई भी crypto करेंसी जो है वो हैक नहीं हुई, वो नहीं जा पाई, लेकिन केवल यूट्यूब चैनल और हमारी जो मेल आईडी थी गूगल की जो उससे रिलेटेड थी, उससे संबंधित थी, वो हैक हुई। तो दोस्तों अब मैं चलता हूँ आपको कुछ bitcoin की चाल के बारे में बताता हूं। तो आपको बताऊं कि आप लोगों का बहुत सहारा है और आप लोग जिस तरीके से हमें सपोर्ट करते हैं वो बिल्कुल काबिल तारीफ़ है। तो आप हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक ठोक दीजिएगा और दूसरा अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको हमारा जो वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन जो है वो टाइम से मिलती रहे। तो दोस्तों हम चलते हैं अब bitcoin के प्राइस के बारे में। और आपने देखा होगा कि कल bitcoin ने एक बहुत बड़ी छलांग लगाई, केवल एक घंटे में चार हज़ार डॉलर जो है वो bitcoin चला गया, मतलब 48,000 को क्रॉस कर गया। तो यहाँ आप देख रहे हैं, मैं अभी चार्ट पर दिखा रहा हूँ कि अभी bitcoin की जो पोजीशन चल रही है 47,781 के आसपास चल रही है और bitcoin का बहुत अच्छा मूवमेंट हुआ, थोड़ा सा करेक्शन लिया है bitcoin ने। और ये सारी चीज़ें क्यों हुई और किस तरीके से हुई तो मैं आपको बताऊं कि टेक्निकल एनालिसिस अगर हम करते हैं तो मैंने आपको पहले भी बताया है और crypto कोर्स पर प्रशांत ने भी वीडियो डाला था और टेक्निकल एनालिसिस की थी कि उसमें आप देख सकते हैं कि उसमें बन रहा है एक तरीके से कप एंड हैंडल फॉर्मेट बन रहा है, जिससे bitcoin जो है वो ऊपर चला गया है। मैं आपको दिखाता हूं इस पर कि देखिए किस तरीके से ये कप एंड हैंडल जो है फॉर्मेट बन रहा है। और अगर इस फॉर्मेट की बात करूं तो bitcoin जो है वो आने वाले टाइम में जिस तरीके से मूवमेंट लेगा, जिस तरीके से अप जाएगा, आप देख सकते हैं यहाँ किनारे पर, उसी तरीके से मैं अगर आपको स्क्रीन पर दिखाता हूँ तो bitcoin करीबन 65,000 मतलब all time high तक जा सकता है अगर इस टीए को फॉलो करता है। लेकिन दोस्तों अगर मैं कहूँ इमीडिएट रेजिस्टेंस की बात अगर मैं करता हूं तो इमीडिएट रेजिस्टेंस अभी जो चल रही है 48,000 के आसपास चल रही है, फोर्टी एट फाइव, फाइव हंड्रेड थाउजेंड के आसपास चल रही है। अगर इस रेजिस्टेंस को bitcoin तोड़ता है, ध्यान रखिएगा, अगर 48,500 को तोड़ता है तो कोई भी शक नहीं है कि bitcoin जो है वो आगे 50,000 को क्रॉस करके 52, 54 और 56,000 तक आसानी से जा सकता है। अगर मैं सपोर्ट की बात करूं तो इसकी जो सपोर्ट लेवल है वो बन रही है इसकी 200 MA की लाइन। अभी जो इमीडिएट सपोर्ट बन रही है वो बन रही है करीबन फोर्टी फाइव थाउज़ेंड के आसपास। तो ध्यान रखिएगा कि bitcoin ऊपर जाएगा, उसके बाद सपोर्ट को टच करेगा और उसके बाद फिर ऊपर जाएगा। तो इस तरीके से bitcoin चलता रहता है। तो आप अगर फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहे हैं और अगर आप लॉन्ग करना चाहते हैं तो ये ध्यान रखिएगा कि जब सपोर्ट लेवल पर bitcoin आके बढ़ना शुरू करे तो आप इसको लॉन्ग करिएगा और उसके नीचे जो है, सपोर्ट के नीचे जो है वो अपना स्टॉप लॉस लगा के रखिएगा। दोस्तों, इस तरीके की अपडेट जो है वो हम अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको हमेशा देते रहते हैं। अभी हमने पिछले दिनों एक दो दिन पहले लाइट कॉइन की, ethereum की और bitcoin की लॉन्ग की कॉल दी थी और उसमें लोगों ने बहुत अच्छा पैसा कमाया। किसी ने सत्तर हज़ार कमाए, किसी ने पैंतालीस हज़ार कमाए, किसी ने पचास हज़ार रुपए कमाए। डॉलर्स में नहीं कर रहा हूँ, रुपए में बोल रहा हूँ, रुपए कमाए, किसी ने दस हज़ार कमाए। इस तरीके से जो है बहुत अच्छा फ़ायदा किया। और मैं आपको बताऊं कि हमने भी, हम ट्रेडिंग करते हैं फ्यूचर की, तो हमने भी करीबन डेढ़ लाख रुपए के करीब कल की तारीख में हमने अमाउंट बनाया है फ्यूचर ट्रेडिंग में। तो आप हमें फॉलो करिएगा, टेलीग्राम को आप ज़रूर जो है वो ज्वाइन कर लीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसमें आपको इस तरीके की फ्यूचर कॉलिंग जो है वो आपको मिलती रहती है। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, आप जाइए डिस्क्रिप्शन में और लिंक पर जाइए और हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो है, टेलीग्राम चैनल जो है उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों, अब बात करता हूं bitcoin की एफए की, क्योंकि bitcoin अगर बढ़ता है या कोई भी कॉइन बढ़ता है तो उसके पीछे उसकी टीए होती है और उसकी एफए होती है, मतलब फंडामेंटल एनालिसिस। फंडामेंटल एनालिसिस की बात करूं तो किस तरीके की न्यूज़ आ रही है, किस तरीके की अच्छी न्यूज़ आ रही है, ये डिपेंड करता है bitcoin के प्राइस को या किसी भी crypto करेंसी के कॉइन को बढ़ाने के लिए। तो बहुत बड़ी न्यूज़ जो है वो अमेरिका से आई है, जिसके पीछे bitcoin पे इम्पैक्ट पड़ा है। आप देख रहे हैं bitcoin एकदम तुरंत जो है चार हज़ार डॉलर बढ़ गया कल की तारीख में। तो उसके पीछे क्या रीज़न था, तो वह मैं बताऊं कि अमेरिका की जो सेंट्रल बैंक एजेंसी है फेडरल रिजर्व, उसके जो चेयरपर्सन है मिस्टर पावेल, उन्होंने क्लियर कह दिया कि bitcoin को हम आगे भविष्य में बैन करने नहीं जा रहे। तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ बन गई, क्योंकि आपको पता है bitcoin जो है वो पी टू पी करेंसी है और इस तरीके की चीज़ें लोगों में कई तरीके की बहम, कई तरीके की शंकाएं पैदा करती हैं। तो वहाँ के जो चेयरपर्सन हैं, जैसे इंडिया में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उसी तरीके से अमेरिका में फेडरल रिजर्व है, तो वहाँ के जो चेयरपर्सन हैं मिस्टर पॉवेल ने ये क्लियर कर दिया कि bitcoin को हम बैन करने नहीं जा रहे हैं, जिसका इम्पैक्ट आप bitcoin पर देख रहे हैं और तमाम crypto करेंसी पे देख रहे होंगे, जिसमें सोलाना है, यूनी यूएनआई है, बहुत सारे कॉइन आपने देखा होगा, ethereum है, बहुत सारे कॉइन जो है कार्डनो है, बहुत सारे कॉइन जो है वो आगे बढ़ गए एक अच्छी न्यूज़ के कारण और एक अच्छी टीए के कारण। दोस्तों दूसरी खबर लेता हूं और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो है कि bitcoin में आपने देखा होगा कि एलोन मस्क ने बोला था कि हम bitcoin को तब तक सपोर्ट नहीं करेंगे जब तक bitcoin ग्रीन एनर्जी से माइन नहीं किया जाएगा। दोस्तों अब जो काम चल रहा है विश्व के अंदर वो ये चल रहा है कि bitcoin को ग्रीन एनर्जी के अंदर ग्रीन एनर्जी से माइन करने का फैसला चल रहा है और उस पर कार्य चल रहा है। तो el salvador का जो सबसे पहला एक अभी एक अपडेट आया है वो ये आया है कि वहाँ वैल्कनो एनर्जी से bitcoin को माइन किया गया है और पहला bitcoin माइन हुआ है। अब मैं आपको बताऊं कि वैल्कनो एनर्जी क्या होती है। तो जो ज्वालामुखी होते हैं, ज्वालामुखी की जो गर्मी होती है उस गर्मी को यूज़ करके भाप बनाकर उसको यूज़ करते हैं bitcoin माइनिंग के लिए। तो इस तरीके की चीज़ें आप देख रहे होंगे धीरे धीरे डेवलप हो रही हैं, धीरे धीरे चल रही हैं। तो ये जो सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत अच्छी हैं ग्रीन एनर्जी के लिए और इस तरीके की चीज़ें अगर आएंगी तो ग्रीन एनर्जी बढ़ेगी और bitcoin की माइनिंग भी जो है वो ग्रीन एनर्जी से आगे होनी शुरू हो जाएंगी। दोस्तों अगली अपडेट लेता हूं और वो थोड़ी सी चिंताजनक है और कल खबर आई थी कि कॉइन बेस जो है वो हैक हो गया है। तो दोस्तों ये खबर जो है वो कहीं तक सही भी थी क्योंकि हैकर्स ने जो उनकी multi level multi level factor authentication जो है वो उनको कंप्रोमाइज़ कर लिया कॉइन बेस का और करीबन 6000 जो उसके यूजर्स थे उनके ईमेल अकाउंट, उनके फ़ोन नंबर, उनके एसएमएस का जो सारा चीज़ें चीज़ें हैं डिटेल जो है वो हैकर ने यूज कर ली और काफ़ी सारा फंड जो था 6000 लोगों का वो हैक हो गया। अभी ये तो क्लियर नहीं हुआ है कि टोटल कितना फंड जो है वो हैक हुआ है, लेकिन ये जो चिंता की बात है तो आप देख सकते हैं कि बड़ी बड़ी एक्सचेंज जो है वो मल्टी लेवल फैक्टर लगा कर रखती है, multi level multi level authentication लगा कर रखती हैं, उसके बावजूद भी इस तरीके की चीज़ें घटित हो जाती हैं। तो आप देख सकते हैं कि हैकर्स जो हैं वो तू डाल डाल में पात पात चल रहे हैं। तो आप भी अपने अकाउंट को बिल्कुल सिक्योर रखिएगा, हमारी यही आपसे प्रार्थना है। दोस्तों बहुत सारी खबरें आ रही हैं कि ethereum जो है वो करीबन 100 परसेंट जो है इस महीने में जंप कर सकता है। दोस्तों अक्टूबर को अक्टूबर को ऊटूबर कर दिया गया है, इसीलिए क्योंकि अक्टूबर में bitcoin जो है वो सबसे ज़्यादा, अगर मैं इतिहास की बात करूं, हिस्ट्री की बात करूं, तो सबसे ज़्यादा जो है वो पंप हुआ है। मैं आपको अभी स्क्रीन पर दिखा रहा हूं और यहाँ जो है हर एक उसका दिखाया है हमने जब से शुरू हुआ है 2013 में, 2014, 2015, 2016, 17, 18, 19, 20 और उसमें केवल दो महीने ऐसे थे जिसमें bitcoin डाउन हुआ था 2014 अक्टूबर में और एक अक्टूबर 2018 में। उसमें bitcoin डाउन हुआ था करीबन चार परसेंट और बारह परसेंट। बाकी जितने भी अक्टूबर के महीने गुजरे हैं उन सब में bitcoin जो है वो बहुत अच्छा पंप हुआ है, जिससे अक्टूबर का नाम बदल कर कर दिया है अक्टूबर। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है और मैं उम्मीद करता हूँ कि bitcoin के लिए इस साल का 2021 का अक्टूबर भी जो है वो बहुत अच्छा होगा। मैं आपको बात कर रहा था ethereum के बारे में, तो ethereum के लिए जो है बहुत सारे जो एक्सपर्ट हैं वो ethereum के बारे में कह रहे हैं कि ethereum जो है वो करीबन 100 गुना आगे बढ़ जाएगा, मतलब 100 परसेंट आगे बढ़ सकता है। अभी तो अक्टूबर में कयास ये लगाए जा रहे हैं कि ethereum के प्राइस जो है वो 100 परसेंट बढ़ सकते हैं। अभी जैसे 3000 चल रहा है तो 6000 या साढ़े छः हज़ार, सात हज़ार तक ethereum के प्राइस जा सकते हैं। जिस तरीके से आपने देखा होगा कि E I P one five five nine आया और बहुत सारी चीज़ें आई, ethereum की जो सप्लाई थी वो भी कम हुई है और ethereum के प्राइस भी जो हैं वो अच्छी तरीके से बढ़ने की उम्मीद जाहिर की जा रही है। तो अगर आप लोगों ने ethereum बाई नहीं किए हैं और अगर आप सोच रहे हैं, आप हमें मैसेज भी करते हैं कि सर हमें crypto करेंसी बताइए, तो ethereum एक सिक्योर कॉइन है जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करते हैं लॉन्ग टाइम के लिए और बहुत अच्छा प्रॉफिट जो है वो 2021 और 2022 में आपको ethereum में देखने को मिल सकता है। ये आप नोट करके रखिएगा। दोस्तों दूसरी खबर लेता हूं और बहुत जल्दी लेता हूं, वीडियो लंबा नहीं करता। वो आ रही है ग्रे स्केल की तरफ से और आपको पता है ग्रे स्केल जो है वो एक बहुत बड़ी कंपनी है जो फंड को मैनेज करती है, जिसमें bitcoin के ट्रस्ट, bitcoin ट्रस्ट की बहुत सारी चीज़ें जो है इंक्लूड हैं। तो उन्होंने जो है पहले आपने देखा होगा bitcoin ट्रस्ट इंक्लूड किया था, उसके बाद bitcoin ethereum trust include किया था, बिट, bitcoin, bitcoin कैश जो है वो इंक्लूड किया था। तो अभी और उसमें जो कॉइन इंक्लूड किए जा रहे हैं वो किए जा रहे हैं सोलाना एस ओ एल, वो उसका ट्रस्ट इंक्लूड किया जा रहा है। दूसरा यू एन आई, उसको भी उन्होंने इंक्लूड कर लिया है। तो ये जो है सोलाना और यूएनआई के लिए एक अच्छी खबर है। अगर आप इसमें चाहते हैं कुछ कमाना तो इसमें आप इन्वेस्टमेंट करते हैं। ये एक खबर यूएनआई के लिए और सोलाना के लिए बहुत अच्छी है। तो दोस्तों काफ़ी कुछ खबरें हुई और अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। चलने से पहले एक बार फिर कहना चाहता हूं कि अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी मैसेज, बहुत सारे सिग्नल्स, बहुत सारी अपडेट हमारी टेलीग्राम पर आपको मिलती रहती है। बहुत प्रॉफिट करते हैं, बहुत मैसिव प्रॉफिट लोगों ने कमाया है। तो आप अपनी इस अपॉर्चुनिटी को हाथ से मत निकलने दीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों काफ़ी कुछ हुआ, अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के साथ फिर उपस्थित होंगे। नमस्कार, जय हिंद।